नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। अभी की इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है। कांग्रेस ने अपने 10 सीटों पर यानी लोकसभा सीटों पर उम्मीदवार का ऐलान किया है, जिसमें kanhaiya kumar का नाम भी सामने आया है। यानी जेएनयू के पूर्व में अध्यक्ष रह चुके kanhaiya kumar इस बार जो है चुनाव लड़ने वाले हैं। तो kanhaiya kumar को लेकर बिहार में संशय बना हुआ था और कांग्रेस जो है बेगूसराय की सीट की मांग कर रही थी महागठबंधन में, यानी लालू यादव से, लेकिन उस पर संशय बना हुआ था। लेकिन ये बात पुष्टि हो रही थी कि kanhaiya kumar को कांग्रेस कहीं ना कहीं टिकट देगी और अब जो है फिलहाल कांग्रेस ने kanhaiya kumar को टिकट दे दिया है और अब वो मनोज तिवारी के खिलाफ जो है चुनाव लड़ेंगे। यानी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से kanhaiya kumar को टिकट दिया गया है। तो कांग्रेस के कैंडिडेट्स में 10 सीटों का ऐलान किया गया है, जिसमें जो है kanhaiya kumar नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से मनोज तिवारी के खिलाफ जो है चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। लेकिन इस बीच जो है kanhaiya kumar की ये आस थी कि उन्हें बिहार में लोकसभा सीट मिले, यानी वो चाह रहे थे कि बेगूसराय से ही फिर से वो चुनाव लड़े, लेकिन उनकी मंशा पर पानी फिर गया। लालू यादव ने उन्हें टिकट नहीं दिया है। ठीक उसी प्रकार से जिस तरीके से 2019 में kanhaiya kumar जो है लड़ना चाहते थे बेगूसराय से, तो बहुत मिन्नतों के बाद जो है वो बेगूसराय से चुनाव लड़ रहे थे और सीपीआई जो है उसे खाते में मांग रही थी बेगूसराय सीट, लेकिन उस वक्त भी बहुत मामला गरमाया था। ठीक उसी प्रकार से इस बार भी जो है लालू यादव की तरफ से बेगूसराय का जो टिकट है वो kanhaiya kumar को नहीं दिया गया, तेजस्वी यादव ने नहीं दिया। इस चीज को लेकर के काफी बवाल भी मचा था कि kanhaiya kumar जो है प्रतिद्वंदी हैं तेजस्वी यादव के और तेजस्वी यादव नहीं चाहते थे कि कोई युवा नेता जो है बिहार में उभरे उनके अलावे। तो ठीक इसी प्रकार जो है आखिर में कांग्रेस ने जो है kanhaiya kumar को नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से टिकट दिया है और उनका मुकाबला सीधा सीधा बीजेपी के उम्मीदवार मनोज तिवारी से, जो कि पहले भोजपुरी सिंगर भी रह चुके हैं और एक्टर भी हैं, उनसे मुकाबला होने वाला है। लेकिन 10 जो लिस्ट जारी किया गया है उसमें मैं आपको वो भी बता देता हूं कि किन किन लोगों का नाम जारी किया गया है। तो 10 सीटों का कांग्रेस ने ऐलान किया है, जिसमें चांदनी चौक से जेपी अग्रवाल हैं, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से kanhaiya kumar हैं, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली से उदित राज हैं और फिर पंजाब लोकसभा सीट है अमृतसर, वहां से गुरजीत सिंह औजला, जालंधर से चरणजीत सिंह चन्नी, फतेहगढ़ साहिब से अमर सिंह और भटिंडा से जीत मोहिंदर सिंह सिद्धू यानी पंजाब से, और संगरूर पंजाब में ही है सुखपाल सिंह खैरा, पटियाला लोकसभा से डॉक्टर धर्मवीर गांधी और उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद जो सीट है वहां से उज्जवल रेवती रमन सिंह। तो इन 10 नामों का जो है कांग्रेस ने ऐलान किया है, जिसमें नॉर्थ ईस्ट जो दिल्ली है वहां से kanhaiya kumar को टिकट दिया गया है। आपको बता दें कि kanhaiya kumar का मुकाबला जो है 2019 में लोकसभा चुनाव में जो है बीजेपी के कैंडिडेट यानी फायर ब्रांड नेता है गिरिराज सिंह, उनसे हुआ था और करारी हार भी kanhaiya kumar को चखना पड़ा था उसका स्वाद। गिरिराज सिंह ने उस समय बहुत कुछ kanhaiya kumar को लेकर कहा था, लेकिन इस बार जो है kanhaiya kumar को उम्मीद थी कि बिहार में सीट मिलेगी, लेकिन जो है उन्हें नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से जो है टिकट दिया गया है मनोज तिवारी के खिलाफ। तो ये बड़ी खबर आ रही है कि kanhaiya kumar को आखिरकार जो है लोकसभा चुनाव लड़ने का जो मन था वो मिल गया है। बस बिहार में वो नहीं लड़ पाएंगे, लेकिन नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से वो अपना दम भरेंगे और वो भी BJP के Candidate मनोज तिवारी के खिलाफ। तो एक कड़ी टक्कर वहां पर भी देखने को मिलेगी, क्योंकि पूर्वांचल में मनोज तिवारी भी काफी ज्यादा मशहूर है और नेम फेम है। उसके साथ ही जो है kanhaiya kumar जो है कम्युनिस्ट पार्टी में पहले थे, अब कांग्रेस में चले गए हैं। लेकिन ये देखना होगा कि कांग्रेस और जो कम्युनिस्ट है ये सभी लोग जो है महागठबंधन का हिस्सा है, तो kanhaiya kumar क्या वहां पे कमाल दिखा पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल जो है लोकसभा चुनाव को लेकर के चुनाव प्रचार का आगाज हो चुका है, सभी लोग तैयारियों में लगे हैं और पहला फेज यानी 19 अप्रैल को चुनाव होना है। हर एक क्षेत्र में चुनाव होगा, बिहार में भी है, 4 सीटों पर जो है चुनाव होना है। लेकिन kanhaiya kumar का जो क्षेत्र है वहां वो भी मुकाबला बड़ा ही दिलचस्प होगा, क्योंकि kanhaiya kumar अब टिकट मिलने पे क्या कुछ कहते हैं वो सब कुछ हम आपको बताएंगे, दिखाएंगे किस तरीके से वो चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इसलिए जरूरी होगा कि आप Darsh News पे बने रहें और Darsh News को सब्सक्राइब कर लें। अभी के लिए बस इजाजत दें, धन्यवाद।